शिवान जिले के पंचाइच महम्मद पुर परखंड भागवानपूर हाट शिवान के लगभग 200 घर, 2000 दलिप परिवार वाले लोग प्रात्मिक स्वाजकेन भागवानपूर हाट शिवान में इलाज कराने जाते हैं। वहाँ जो सरकारी डॉक्टर दवा लिखते हैं, वो सरकारी दवा वित्रण के अंदर से सभी दवा नहीं मिल पाती हैं। और कहा जता है कि दवा उपलब्ध नहीं हैं, बाहर से खरिद लेजिए। आपके अंदर से खरिद्रण के अंदर से सब्सक्राइब। चायद के रहने वाले रजेश कुमार को तबियत खराब हुआ है, वो सरकारी प्राथमिक स्वास्ते भवाणपूर हाथ में इलाज कराने गया हैं, उन्हें कोई सुभीधा नहीं मिला, सरकारी डाक्टर जो दवा लिखे और काउंटर पर दवा नहीं मिल पाया, अब कब से बी प्राइबेट डाक्टर से दिखाना पड़ा, और सरकारी में जब दिखाए थे तो, नहीं ठीक हुआ हमको, किस वजासे नहीं ठीक हुआ है, वो दवा नहीं मिला, और दवा सही नहीं लिखा गया, परसानी क्या हुआ, परसानी है कि जो पैसा कीसी तर हम अपना ब्यस्था क आप ये साथ है कि और लोग के साथ ही है? और लोग के साथ हो सकता है, चाह होता होगा? तुका चाहत हैं अब हम चाहत हैं कि यह जदा आइस्वा मिल्या तो मिल्या कहां पर मिल्या इस तर में ने यह विडियो इसलिए बनाई हूं कि इस तरह मेरे देवर के साथ भी हुआ है वो घरीब होने के कारण वह दवा बाहर से नहीं खरिद पाया और दवा मही थी और उन्ह मोत के शिकार होन प्राण आगे मैं नहीं चाहती हूं कि इस तरह और किसी के साथ हो इसके लिए मैं प्रभावित परिवार से आवेदन पर जिलाची किस्था पदादिकारी शिवान के करणाले में दिलाओंगी इसमें आप लोग मेरा मदद कर सकते हैं जिलाची किस्था सबी दवा शरकारी दवा वित्रन केंद से में उपलव्द हो सके मैं ज्यानती कुमारी भागवान पूर्ट सिवान बिहार से इंडिया अनहट के लिए